सो हेलो गाइज वेकम बैक टू मैं चैनल गाइज एर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा रियल्मी C2 डिवाइस में रियल्मी युवाई 1.0 बेस अन एंड्रोइड 10 का जो स्टेबल अपडेट है वो कब रोलिंग आउट चालू होगा आई मिन ओफिशली कब रिलीज होगा तो दोस्तों आपको अल्रेडी पता होगा रियल्मी C2 डिवाइस में स्टील अभी तक 1.0 का जो स्टेबल अपडेट है वो नहीं मिला है लेकिन एग्जैटली कब मिलने वाला है वो मैं आपको बता सकता हूँ इस वीडियो में ओके दोस्तों फिलाल की जो लेटेस्ट इनफॉर्मेशन है स्टेबल अपडेट को लेके वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा लेकिन उससे भी जादा इंपोर्टेंट है आपका एक लाइक वीडियो का लाइक टारगेट ओनली 100 लाइक का है उमीद है आप जल्द ही फटा फटा कंप्लीट कर दोगे ठीक है ना तो दोस्तों यहाँ पर जो है मैंने रियल्मी सपोर्ट टीम से स्पेशली चार्ट सपोर्ट पे बात की है और यहाँ पर जो है यह रहा वो ओफिशल स्क्रिन शॉट मेरे फुल चार्ट का जहाँ पर भीया मैंने वही सेम टू सेम सवाल पूछा था आपका और मेरा रियल्मी सीटू डिवाइस में रियल्मी वैवन डाट ओ बेस ऑन एंट्रोइट टेन का जो स्टेबल अपडेट है वो कब रोलिंग आउट चालू होगा I mean कब मिलने वाला है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है उन्होंने मुझे मेरे डिवाइस के सौफ़टर अपडेट का जो स्क्रिंशॉट है वो भेजने को कहा लेकिन मेरे पास डिवाइस अवेलेबल नहीं था सो मैंने सिधा सिधा जो है अपडेट का वो इन्फॉर्मेशन बता दिया जो मेरे डिवाइस में फिलाल इंस्टॉल था 8.29 जो की कलरोइस 6 बेस है एंड फिर मुझे तुरंथ ही एक रिप्लाइ मिला जिसमें बहिया कलरोइस बेस 8.30 न्यू अपडेट के बरे में इन्फॉर्मेशन था इस अपडेट के रिगार्डिंग आलरेडी मैं आपको सभी डेटेल से बता चुका हूँ लेकिन फिर भी दोस्तों मुझे रिसेंटली खुब जादा कमेंट आ रहा था यह जो 8.30 वाला जो न्यू अपडेट है वो स्पेशली रियल्मी C2 डिवाइस में कौन-कौन सी यूजर्स को मिलने वाला है तो यहाँ देखो यहाँ पर जो है मैं आपको सीधा-सीधा क्लियरली बता देता हूँ यह जो अपडेट है वो only for उनी यूजर्स को मिलेगा जिनके डिवाइस में रियल्मी यूई का अपडेट अभी तक नहीं मिला है जिनके डिवाइस में ColorOS 6 इंस्टॉल है with 8.29 अपडेट के साथ only for उनी यूजर्स को 8.30 वाला जो निव अपडेट है वो मिलने वाला है ठीक है ना यह सब कुछ तो हमें already पता है जिसमें कोई doubt नहीं लेकिन दोस्तों फिर से जो है मैंने वो ही same to same सवाल पूछा 1.0 plus android 10 का जो stable update है वो realme c2 device में कब मिलने वाला है तो यहाँ पर जो है मुझे last and final reply में कुछ इस प्रकार का लिखा हुआ मिला I would like to inform you that our team is already on it and we will release it in few days तो दोस्तों यहाँ पर जो है गुमाफिरा के सीधा सीधा clear हो जाता है realme UI 1.0 plus android 10 के stable update के उपर realme team का जो है काम continuously चालू है and जल्द ही जो है यहाँ पर जो update है जो stable update है वो release किया जाएगा मतलब कुछ ही दिनों में few days okay exact conformer rolling out date के बारे में मैंने उनसे पूछा लेकिन आपको already पता है वो कभी conformer release date बताते नहीं है दिन अगर कुछ बता भी देते तो उसके हिसाब से कभी update मिलता नहीं है सब गड़बड वाला काम होता है आपको तो already पता है but anyways दोस्तों यहाँ पर जो है मेरे according stable update release date को लेके अगर आपको कुछ exactly बताओ तो यहाँ देखो यहाँ पर जो है एक simple सा logic है जिसे पहले आपस समझ लो ठीक है न कलरोई 6 base 8.30 का जो new update है वो सबसे पहले pending device से users को मिलेगा अगर आपकी device में still अभी तक यह जो update है वो नहीं मिला है तो यह maximum upcoming 3 days में definitely यह जो update है वो आपके device में मिल जाएगा और उसी के बाद दोस्तों यहाँ पर officially जो stable update है वो realme C2 सभी users के लिए rolling out किया जाएगा I mean दोस्तों officially release होगा तो दोस्तों यहाँ पर जो है आप घुमाफ फिरा के यह मान के चलो realme C2 device में realme UI 1.0 का जो stable update है वो आपको next 6 दिनों में मिलने वाला है not exactly confirm लेकिन हाँ यहाँ पर जो है upcoming 6 दिनों में definitely यह जो update है वो मिलना ही चाहिए because दोस्तों यहाँ पर जो है इस reply की हिसाब से कुछ दिनों का जो मतलब है वो exactly यही होता है और दोस्तों जो other information है वो मैं आपके साथ time to time मेरे upcoming videos में जरूर शेयर करते रहूंगा फिलाल दोस्तों आज इसकी वीडियो में बस इतना ही I hope आपको जो है वीडियो पसंद आ चुकी है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को प्रेस कर देना मिलता हूँ दोस्तों आपको next वीडियो में तब तक के लिए good day take care bye bye